नमस्कार, स्वागत है आपका INDIA NEWS पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। क्या आप जानते हैं कि हाइड्रेट रहना आज के टाइम में कितना जरूरी है? हाइड्रेट यानी पर्याप्त मात्रा में पानी पीना शरीर के स्वास्थ्य के लिए बहुत जरूरी है। हमने आपको अपनी पिछली वीडियोस में भी ऐसी चीजें बताई जिससे आपको ये पता लग सके कि आपके शरीर को पानी की कितनी जरूरत है। ऐसा नहीं करने से आप अपने शरीर को जोखिम में डाल सकते हैं। जी हाँ, शरीर में पानी की कमी से किडनी इंफेक्शन, किडनी स्टोन और किडनी से जुड़ी अन्य गंभीर समस्याएं हो सकती हैं। इसका एक ताजा उदाहरण TV actress shivangi joshi हैं। आप सोच रहे होंगे कैसे, तो आपको बता दें कि उन्होंने हाल ही में किडनी इंफेक्शन का इलाज करवाया। वहीं इस गंभीर समस्या का सामना करने के बाद एक्ट्रेस ने ठीक होते ही अपने फैंस को एक नसीहत दे डाली। उन्होंने अपने शरीर, अपने दिमाग, अपनी आत्मा का ख्याल रखने को अपने फैंस को बोला। सबसे जरूरी बात कि हाइड्रेट रहने को उन्होंने बोला। जी हाँ, शिवांगी जोशी को अगर आप नहीं जानते तो बता दें कि वो एक फेमस टीवी एक्ट्रेस हैं और फेम टीवी ड्रामा yeh rishta kya kehlata hai में भी उन्होंने काम किया है। उनकी इंस्टाग्राम पर तगड़ी फैन फॉलोइंग भी है। उन्होंने अपने अकाउंट पर एक पोस्ट शेयर की जिससे पता चला कि वो हॉस्पिटल में एडमिट हैं। उन्होंने बताया कि वो हाल ही में किडनी से इन्फेक्टेड है और उनको किडनी में इंफेक्शन की वजह से एडमिट किया गया है। फोटो में वो नारियल पानी पीती हुई नजर आई, जिसके बाद फैंस ने धड़ाधड़ कमेंट करने भी शुरू कर दिए। पूछा कि क्या हुआ, शिवांगी ने भी क्या कुछ बताया। आपको बता दें उन्होंने ठीक होने के बाद अपने फैंस का शुक्र अदा किया और सलाह दे डाली। उन्होंने हाइड्रेट रहने को कहा। वहीं शिवांगी की पोस्ट से एक बात तो समझ आती है जो कि आपके साथ हम शेयर करना चाहेंगे कि अब पूरे भारत में गर्मी तेजी से बढ़ रही है और इस मौसम में हाइड्रेट होने का सबसे ज्यादा खतरा होता है। अक्सर इस मौसम में किडनी में संक्रमण के मामले भी बढ़ जाते हैं। गर्मी में अधिक पसीना आने की वजह से शरीर में पानी की कमी हो सकती है, जिसका सीधा असर आपकी किडनियों पर पड़ता है। किडनी में इंफेक्शन तब होता है जब बैक्टीरियल इंफेक्शन होता है। बैक्टीरिया आपके शरीर में प्रवेश कर जाता है और किडनियों तक पहुंच जाता है और ये संक्रमण पैदा करता है। ऐसा होने पर पीठ के निचले हिस्से और पेट के निचले हिस्से में दर्द जो तेज होता है वो आपके लिए काफी परेशानी की वजह बन जाता है। जांघों के आसपास दर्द और बेचैनी महसूस होती है, यहां तक कि पीड़ित को तेज बुखार भी आ जाता है।
बुखार के साथ कपकपी और ठंड भी लगती है। वहीं अगर आपको अत्यधिक कमजोरी, भूख न लगना, सुस्ती, कुछ मामलों में पीड़ित को डायरिया भी होना आ, सामने आया है। ऐसे कुछ डॉक्टर्स के आ, साथ में आपने ये डिस्कस किया होगा तो वो आपको जरूर इससे रिलेटेड कोई चीजें बताएंगे। लेकिन अगर आप डॉक्टर के पास अभी तक नहीं गए हैं और आपको ये लक्षण अपने अंदर नजर आ रहे हैं तो आज ही डॉक्टर से आपको संपर्क करने की जरूरत है। कई लोग सोचते हैं कि आखिर हाइड्रेट रहना क्यों चाहिए, हाइड्रेशन की जरूरत क्यों है। तो आपको बता दें कि किडनी इंफेक्शन से पीड़ित लोगों को अक्सर ढेर सारा पानी पीने की सलाह यूं ही नहीं दी जाती है, क्योंकि इससे किडनी से बैक्टीरिया को बाहर निकालने में मदद मिलती है। इसलिए हर दूसरा पर्सन यही बोलता है कि आपको ज्यादा से ज्यादा पानी पीना चाहिए। एनसीबीआई की एक रिपोर्ट सामने आई, उस रिपोर्ट के अनुसार डिहाइड्रेशन होने यानी कि कम पानी पीने या नहीं पीने की वजह से आपको यूरिनरी ट्रैक्ट इंफेक्शन का खतरा हो सकता है। इतना ही नहीं, पर्याप्त मात्रा में पानी नहीं पीने से किडनी डिसीज और किडनी फेलियर का भी जोखिम बढ़ जाता है। ऐसे में बाथरूम करते समय दर्द या जलन होना, बार-बार वॉशरूम आना, वॉशरूम जाने के बाद भी राहत नहीं मिलना, टॉयलेट में खून आना, टॉयलेट से दुर्गंध आना और पेट के निचले हिस्से में लगातार दर्द होना इसके लक्षण हैं। इसलिए ऐसी गंभीर बीमारी से बचें। अगर आपको ऐसा कोई भी लक्षण अपने शरीर में नजर आ रहा है तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। हालांकि आजकल देखते हैं कि कई ऐसी चीजें आ गई हैं जो पानी की कमी को पूरा कर देती हैं। लोग फल खाते हैं, दस तरीके की चीजें ऐसी होती हैं जो आजकल, अ, लोगों को इजीली अवेलेबल हो रही हैं। लेकिन अगर आप फिर भी पानी कम पीते हैं तो आप अपने शरीर से ऐसे पदार्थों को बाहर नहीं निकाल पाते जो आपके शरीर के लिए नुकसानदायक होते हैं। ऐसी ही तमाम जानकारी के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें INDIA NEWS। धन्यवाद।